हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Best book with HSR में आपका स्वागत करता हूँ। जो वीडियो मैं आज लेके आया हूँ वो डायबिटीज़ से रिलेटेड है। दोस्तों, इसमें मैं आपको चार उपाय बताऊंगा। नंबर एक उपाय आता है मेथी दाना। मेथी दाना डायबिटीज़ में काफ़ी लाभदायक सिद्ध होता है। इसे हम रामबाण उपाय भी कह सकते हैं। इसको यूज़ करने का सबसे आसान तरीका है, जब भी आप रात को सोते हैं उससे पहले एक कटोरी में एक चम्मच मेथी का दाना डालकर उसमें आधा कप पानी डालें, जिससे वो डूब जाए, भीग जाए आसानी से, और ढककर उसे रख दें। जब भी आप जल्दी सुबह उठते हैं, खाली पेट उस मेथी के दाने को चबा चबा कर खाएं और उसके बाद जो पानी बच जाता है उसको भी पी जाएं। यह डायबिटीज कंट्रोल करने में काफ़ी लाभदायक सिद्ध होता है। दोस्तों, दूसरा उपाय आता है भुने चने। डायबिटीज में खान, खाने पीने का बड़ा ख्याल रखना पड़ता है, जिससे शरीर की शक्ति और ऊर्जा बहुत कमज़ोर पड़ जाती है, हल्की पड़ जाती है। उसको पूरा करने के लिए, उस ऊर्जा को बनाए रखने के लिए, अपने शरीर को शक्तिशाली बनाए रखने के लिए हमें भुने चने का प्रयोग करना चाहिए, जो मार्केट में बड़ी आसानी से आपको उपलब्ध हो जाएगा। दोस्तों, तीसरा उपाय आता है जामुन। जामुन गर्मियों का महीना आने वाला है। आपको मार्केट में जामुन बड़ी आसानी से दिखाई देगा, आप उसे वहाँ से खरीद सकते हैं। जामुन के फल की तासीर वैसे तो कड़वी होती है, पर इसे खाने के में ये काफ़ी मीठा लगता है और बहुत स्वादिष्ट भी होता है। इससे इससे शरीर में जो डायबिटीज़ होती है उसे कंट्रोल आसानी से किया जा सकता है। दोस्तों, शरीर में डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए मेथी दाना, भुने चने और जामुन का प्रयोग करके इसका पूरा लाभ उठाया जा सकता है। सबसे जो मेन चीज़ आती है, चौथा उपाय वो है घूमना और फिरना। सुबह जल्दी उठकर हमें सैर करनी चाहिए। सैर करने का जो सबसे आसान तरीका होता है, चलते वक्त अपने हाथ पैरों को आगे पीछे हिलाते हुए तेज तेज कदमों के साथ अपने हाथों को आगे पीछे हिलाएं।
हो सके तो आप पार्क में घूमें। यदि पार्क की व्यवस्था नहीं है तो आप सड़क पे भी घूम सकते हैं। ये भी डायबिटीज़ को शरीर में ख़त्म करने में और कंट्रोल करने में काफ़ी लाभदायक सिद्ध होता है। दोस्तों समय समय में हमारी हेल्थ से रिलेटेड, मार्केटिंग से रिलेटेड, एग्जामिनेशन से रिलेटेड और जो किताबें मार्केट में अच्छी होती हैं, जो हमें अच्छी लगती हैं, उसका भी रिव्यू हम समय समय पे वीडियो में देते रहते हैं। इसलिए आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको समय से सबसे पहले हमारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। नमस्कार दोस्तों।